सो हे गाइस, क्या हाल है आप सभी के एंड welcome back एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज का जो हमारा वीडियो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपसे निकॉन के d3500 कैमरे का वीडियो मैनुअल के बारे में टोटल सेटिंग्स बताने वाला हूँ कि क्या सेटिंग्स आपकी होनी चाहिए जब भी आप वीडियो रिकॉर्ड करते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम जाते हैं वीडियो सेटिंग्स में। तो वहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि क्या सेटिंग्स आपकी होनी चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम frame size and frame rate की बात करेंगे। ये एफपीएस होता है कि आपको कितने फ्रेम पे शूट करना है, ठीक है। तो इसमें जो मैक्सिमम जो एफपीएस आता है वो आता है सिक्सटी पी पे, ठीक है। तो आप सिक्सटी पी पे रिकॉर्ड कर सकते हैं अपने वीडियो और अपने वीडियो पे अच्छे खासा स्लो मोशन इफेक्ट्स भी ला सकते हो। और इसमें आपका ऑप्शन आता है फिफ्टी पी का भी ऑप्शन आता है, थर्टी पी का भी ऑप्शन आता है, ट्वेंटी फाइव फुल एच डी का भी ऑप्शन आता है, ट्वेंटी फोर पी का भी आता है और एच डी वीडियो का भी ऑप्शन है इसमें सिक्सटी पी और फिफ्टी पी। तो आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको कौन से एफपीएस में शूट करना। अगर आप ज़्यादा एफपीएस में शूट करते हो it means कि आप अपने वीडियो पे स्लो इफेक्ट्स ला सकते हो। ये काफ़ी हेल्प करता है स्लो मोशन के टाइम पे जब भी आप इसको एडिट करोगे अपने सॉफ्टवेयर पे। उसके बाद जो नेक्स्ट आता है मूवी क्वालिटी। आपको मूवी क्वालिटी क्या चूज़ करनी है, ठीक है। मैं हमेशा आपको यही रिकमेंड करूँगा कि जब भी आप मूवी रिकॉर्ड करो तो आप हाई क्वालिटी भी रिकॉर्ड करो, क्योंकि नॉर्मल का जो स्टोरेज होता है एक तो काफ़ी कम स्टोरेज पे रिकॉर्ड हो जाता है, लेकिन डिटेल्स काफ़ी कम आपका रिकॉर्ड कर सकता है आपका कैमरा, ठीक है। वही अगर मैं हाई क्वालिटी पे अगर आप रिकॉर्ड करते हो तो क्या होगा कि आपका जो कलर्स होंगे उसमें क्या क्या कलर के टोन्स होते हैं वो पूरा कंप्लीट रिकॉर्ड करेगा या कंप्लीट डाटा वो कैप्चर करता है आपका कैमरा, जिससे कि जब एडिट करते हो तो काफ़ी सारा डिटेल्स आपको मिल जाता है। उसके बाद माइक्रोफोन का ऑप्शन आता है। माइक्रोफोन का ऑप्शन काफ़ी अच्छा है इसमें। एक तो ऑटो सेंसिटिविटी है, अगर आप ऑटो सेंसिटिविटी एक्टिव करते हैं तो कैमरा ऑटोमेटिक साउंड को रिकॉर्ड करता है। उसके बाद क्या आता है मैनुअल सेंसिटिविटी। मैनुअल सेंसिटिविटी में आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिलता है क्योंकि आप अपने डिस्टेंस के अकॉर्डिंग उसको आप सेट कर सकते हो, ठीक है। जैसे अभी दस है, टेन हो गया, फिर फिफ्टीन तक आता है, जो कि आप मिनिमम मैक्सिमम डिस्टेंस क्या है कि ट्वेंटी तक आता है, सॉरी ट्वेंटी तक आता है। तो इसमें आप आराम से आप अपने डिस्टेंस के अकॉर्डिंग मैनुअल सेंसिटिविटी को इसको सेट कर सकते हो ताकि आपका जो एक्स्ट्रा नॉइज़ वो ना आए। उसके बाद आता है विंड नॉइज़ रिडक्शन, मतलब कई बार होता है ना हवाएं चलती है तो काफ़ी सारे हवाएं शॉश की आवाज़ आती है, तो उसको रिड्यूस करने के लिए आप इसको ऑन कर सकते हो। और जो लास्ट में हमारा आता है मैनुअल मूवी सेटिंग, तो ऑफकोर्स अब अगर आप मैनुअल मोड में मूवी शूट कर रहे हो तो इसको ऑन ही रखें, क्योंकि हम नहीं चाहेंगे कि कि हम मैनुअल मोड में शूट कर रहे हो तो कोई भी फंक्शन ऑटो में वर्क करे, तो इसको हमेशा ऑन रखें। तो ये तो मूवी सेटिंग्स की बात हो गई। अब चलते हैं लाइव डिस्प्ले पे एंड आपको मैं ये बताने वाला हूँ कि एक्चुअल में अब shutter speed, aperture and ISO क्या होना चाहिए। अभी तो फोटोग्राफी मोड पे है तो जो मेरा आईएसओ है ऑटो किया हुआ है, ठीक है। बट मैं आपको बताता हूँ कि शटर स्पीड क्या होना चाहिए, ठीक है। टेक्निकली अगर मैं बात करूँ तो शटर स्पीड जस्ट आपने जो frame rate and frame size जो चूज़ किया है उसके जस्ट और डबल होना चाहिए। मतलब अगर मैं 60p अगर चूज़ कर रहा हूँ तो उसे 2 से मल्टीप्लाई कर दे तो 125 आपकी शटर स्पीड होनी चाहिए। ये टेक्निकली है। तो फ्रेंड्स अगर इसको आप फॉलो नहीं करोगे तो मोशन में इफेक्ट्स आएंगे, आपका जो लाइटिंग का जो फ्रीक्वेंसी है वो कुछ चेंज आएगा। तो जो भी एफ पी एस चूज़ करे जस्ट उसका 2 से मल्टीप्लाई कर दे और डबल शटर स्पीड कर दे। अपर्चर सिंपल सी बात है कि आपको डेप्थ कितना चाहिए, ठीक है, तो अपर्चर उसके अकॉर्डिंग आप चूज़ कर सकते हो। और मैं हमेशा रिकमेंड करूँगा कि एक प्राइम लेंस का यूज़ ज़रूर करें, ठीक है। आईएसओ आप मैनुअली उसके बाद आईएसओ आप यूज़ कर सकते हो। अभी तो मेरे फोटोग्राफी में था इसलिए वो ऑटो था, लेकिन आप यहाँ से जाके है ईजिली आईएसओ को आप मैनेज कर सकते हो कि आपको कितना एक्सपोजर चाहिए। आईएसओ का यूज़ हम ज़्यादा ना करें क्योंकि एक डिजिटल पावर होता है, ठीक है। ज़्यादा आईएसओ यूज़ करने से काफ़ी ज़्यादा ग्रेन्स नॉइज़ आने का काफ़ी ज़्यादा डर रहता है। कम लाइट में ज़्यादा बूस्ट ना करें। तो मेनू पे जाके आप जो फंक्शन को यूज़ करोगे, जो सेटिंग्स को मैनुअली यूज़ करो वीडियो के लिए, वो आई बटन पे सारे फंक्शन सारे सेटिंग्स अवेलेबल है। मैं आई बटन के थ्रू आपको सारे सेटिंग्स यहीं पे बता दूंगा, जो काफ़ी हेल्प रहेगा आपके लिए। जैसे ही मैं आई बटन को प्रेस करता हूँ, सबसे पहले जो मेरे पास ऑप्शन आता है, सेटिंग्स आता है, वो है इमेज क्वालिटी। तो इमेज क्वालिटी आपकी इमेज सेटिंग्स के लिए है, इसको मैं इसमें ऐड नहीं करूँगा, ठीक है। इसके बाद इमेज साइज़, ये भी इमेज पिक्चर्स के लिए, इसको ऐड नहीं करूँगा। वाइट बैलेंस नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स, वाइट बैलेंस, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट्स है। कुछ वीडियो मैंने रिकॉर्ड किया है अलग अलग वाइट बैलेंस पे, उसको भी मैं शेयर ज़रूर कर दूंगा इसके साथ। अगर फ्रेंड्स वाइट बैलेंस को अगर मैं सिंपल तरीके से बताना चाहूँ तो अगर आपका सफ़ेद रंग है सामने तो वो सफ़ेद ही दिखना चाहिए, उसमें ब्लू या बॉम कुछ नहीं दिखना चाहिए, तभी आपके जो एक्यूरेट कलर है वो मैच होंगे, अदरवाइज़ नहीं होंगे। तो वाइट शुड बी वाइट, सफ़ेद हमेशा सफ़ेद ही दिखना चाहिए वाइट बैलेंस में। तो आप अपने लोकेशन के अकॉर्डिंग वाइट बैलेंस को सेट कर सकते हैं, ठीक है। डायरेक्ट सनलाइट पे आप शूट कर रहे हो, किसी छाए में शेड में शूट कर रहे हो, तो इस चीज़ को आपको काफ़ी ज़्यादा ध्यान में रखना है कि आपका जो एक्यूरेट है उस लोकेशन का कलर्स, उसको आप किस तरह से यूज़ कर सकते हो। लास्ट में एक ऑप्शन आता है प्रीसेट वाइट बैलेंस का भी ऑप्शन आता है, ये भी काफ़ी अच्छा है कि अगर किसी लोकेशन पे हमें अगर वाइट बैलेंस समझ नहीं आता है तो प्रीसेट का यूज़ करके वहाँ के वाइट बैलेंस को करेक्ट कर सकते हो। प्रीसेट वाइट बैलेंस पे मैंने एक डेडिकेट वीडियो बना रखा है, आप मेरे चैनल पे जाके विजिट कर सकते हैं या आई बटन पे मैं शेयर कर दूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। ये तो होगा वाइट बैलेंस, इसको थोड़ा जानना समझना थोड़ा ज़रूरी है क्योंकि अगर आपके वीडियो में कलर्स अच्छे नहीं आएंगे तो वो वीडियो बिल्कुल अच्छा नहीं बनेगा, ठीक है। बट ध्यान रखें कि वीडियो को ऑटो पे ना रखें क्योंकि मैनुअल वीडियो शूट करें फ्रेंड्स, तो हम वीडियो मैनुअल पे ही बनाएंगे, ऑटो पे नहीं रखें। जो नेक्स्ट ऑप्शन आता है, जो नेक्स्ट सेटिंग आता है, काफ़ी कमाल का है, इसको भी आपका यूज़ करेंगे तो रियली काफ़ी अच्छा फीचर्स दिया हुआ है कैमरे में, एक्टिव डी लाइटिंग।
एक्चुअली एक्टिविटी लाइटिंग फ़ोटो में भी काम आता है, बट वीडियो में भी आप इसका यूज़ कर सकते हो। ये क्या करता है कि highlights area and shadow area से डिटेल्स को आपको क्या करता है, आउटपुट बहुत अच्छे से निकाल के देता है। तो ये बहुत बढ़िया है। तो मैं आपको ये रिकमेंडेड करूँगा कि इसको ऑन रखें, क्योंकि कहीं पे डिटेल्स काफ़ी बहुत ब्राइट होता है कहीं पे, या कहीं पे बहुत ज़्यादा शेडो होता है, तो डिटेल्स हमें प्रॉपर दिखते नहीं है फ्रेंड्स। तो आप इसका यूज़ करके आप उस डिटेल्स को निकाल सकते हो, तो इसको ऑन रखें, ठीक है। उसके बाद फ्लैश मोड, तो फ्लैश मोड भी आपका इसमें कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आईएसओ सेंसिटिविटी, जैसे मैंने आपको बताया कि आईएसओ आप यूज़ कर सकते हो, ये एक सेंसर की डिजिटल लाइट होती है, तो कोशिश करें कम से कम यूज़ करने का, तो आपका वीडियो उतना ही अच्छा बनेगा, ठीक है। वैसे तो आप नाइट में आप 800 हज़ार के आसपास आराम से जा सकते हो, बट यहाँ पे आईएसओ है 800 के बाद सीधे 1600 है, तो थोड़ा सा ग्रेन्स मिल जाएंगे अगर आप 1600 3200 यूज़ करोगे तो कम से कम यूज़ करें, ठीक है। इसके बाद जो आता है फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, focus mode and focus area mode को बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। ये दो फंक्शन हैं जो आपका पूरा वीडियो जिस पे डिपेंड करता है कि कैसा बनेगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ ई एफ एस के बारे में, ऑटो फोकस सिंगल मोड। और सिंगल मोड से मेरा ये मतलब है कि अगर आप किसी वीडियो को रिकॉर्ड करते हो तो जैसे कि आप कैमरे को शिफ्ट करते हो एक से दो जगह, ठीक है, तो आपको क्या अगर शटर बटन के थ्रू हमेशा उसे फोकस करना होगा। ये किसी स्टिल पर्सन के लिए है, ठीक है। तो इसमें काफ़ी सारे ऑप्शन आते हैं, ए एफ एस आता है, ए एफ एफ आता है और एम एफ आता है। तो तीनों के बारे में आपको बता देता हूँ। जो ए एफ एस है, ऑटो फोकस सिंगल मोड, ठीक है, ये किसी स्टिल पर्सन के लिए है, क्योंकि ऐसा कोई सब्जेक्ट है जो स्टिल हो, मूव नहीं कर रहा, तो वहाँ के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसमें क्या है कि सब्जेक्ट एक बार आप फोकस कर दोगे तो फोकस रहेगा वो, ठीक है, क्योंकि वो स्टिल है, वो मूव नहीं कर रहा हो। तो इसमें क्या होता है फ्रेंड्स कि जब भी हम अपने कैमरे को एक जगह से दो जगह शिफ्ट करते हैं तो फोकस को भी हमें एक बार शटर बटन को रिलीज़ करके फोकस को लॉक करना होगा, अदरवाइज ऑटोमेटिक फोकस नहीं करेगा आपका कैमरा। तो उसके बाद जो सेकंड जो फ्रेंड्स ऑप्शन आता है वो आता है ऑटो फोकस फुल टाइम, और ये वीडियो के लिए सबसे अच्छा ऑप्शन है, ठीक है, फोकस मोड का, कि इसमें क्या करता है, जब आपका कैमरा होता है आपके सब्जेक्ट को फुल टाइम के लिए ऑटो फोकस करते रहता है जब तक उसके सामने रहेगा, या फिर लेफ़्ट होता है, राइट होता है। इसमें हमें शटर बटन को रिलीज़ या फिर प्रेस करने की ज़रूरत नहीं होती है, आपका कैमरा ऑटोमेटिक ही अपने सब्जेक्ट को फोकस लॉक कर देता है। और ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है जब भी आप वीडियो रिकॉर्ड करें। जो मेरा रिकमेंडेड है आपके लिए कि जब भी आप मैनुअल वीडियो रिकॉर्ड करें, जो फोकस मोड हो फ्रेंड्स, उसके लिए आप A double F A F F auto focus full time को ही सेलेक्ट करें। इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा कि जब भी आप वीडियो रिकॉर्ड करेंगे आपका जो कैमरा होगा ऑटोमेटिक अपने सब्जेक्ट को फोकस लॉक कर देगा। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है फ्रेंड। जो उसके बाद थर्ड फोकस मोड है वो है आपका एम एफ।
अब मैनुअल फोकस कि अब ऐसा है कि अगर हम मैनुअल वीडियो रिकॉर्ड करें तो असली बात है कि मैनुअल आप फोकस भी रखें तो ठीक है, आप रख सकते हो। इसमें आपको इफ़ेक्ट्स तो एक तो काफ़ी अच्छे आएंगे, क्योंकि देखिए बेस्ट क्या होता है, मैनुअल फोकस ही होता है। एक वीडियो में रिकॉर्ड करके भी दिखा दूंगा कि मैनुअल फोकस किस तरह से काम करता है। अगर आप एम एफ को चूज़ करते हो तो लेंस में जो रिंग है उसके थ्रू आपको फोकस करना होगा। एंड रियली अगर मैनुअल मोड पे अगर आप एक बार प्रैक्टिस हो जाती है ना आपके वीडियो रिकॉर्ड करने की, तो रियली काफ़ी कमाल की वीडियो बनेगी, क्योंकि इसमें जो फोकस का जो शिफ्टिंग होगा ना स्मूथ होगा काफ़ी, और आपका वीडियो होगा ना काफ़ी अच्छा बनेगा। और इसमें आपका क्योंकि निकॉन में एंट्री लेवल पे लिटिल बिट फोकस हंट करता ही है, तो इस चीज़ से आप काफ़ी फ्री हो जाएंगे कि अगर आप मैनुअल वीडियो शूट करते हैं मैनुअल मोड के साथ, फोकस मोड के साथ, तो काफ़ी अच्छा इफेक्ट्स आपको मिलेगा, काफ़ी अच्छा स्मूथनेस मिलेगा आपको। तो एम एफ भी आप यूज़ कर सकते हो, बट इसके लिए थोड़ा सा मैं आपको बोलूँगा कि प्रैक्टिस ज़रूर कर ले, क्योंकि जल्दी कोई नहीं कर पाता मैनुअल पे, ठीक है। इसके लिए आप प्रैक्टिस ज़रूर कर ले। बाकी वीडियो है मैं आपसे शेयर कर दूँगा, ठीक है। काफ़ी अच्छा ऑप्शन है एम एफ मोड भी। उसके बाद जो नेक्स्ट आता है friends A F area mode, and ये आपकी टोटल फ्रेम की एक्टिविटी को भी शो करता है कि सामने जो एक्टिविटी चल रही है वो किस टाइप की चल रही है और आपको क्या सेलेक्ट करना होगा इनमें से, ठीक है। तो सबसे पहले आता है आपका फेस प्रायोरिटी ए एफ, मतलब अगर सामने कोई बंदा है आपका, कोई पर्सन है, ठीक है, तो वो उसके फेस को रीड करते रहेगा। वैसे मैंने रिकॉर्ड नहीं किया है, लेकिन आप करके देखिएगा, ऑटोमेटिक वो आपके जो सब्जेक्ट होगा उसके फेस पे फोकस को लॉक कर देगा, ठीक है। आपका कैमरे को ऑटोमेटिक पता चल जाएगा कि सामने कोई बंदा है, कोई पर्सन है, उसके फेस को वो फोकस लॉक कर देगा। तो वैसे तो मैं इस चीज़ ये वाला वीडियो मैंने नहीं बनाया हूँ फ्रेंड्स, तो मैं शेयर नहीं कर सकता हूँ। चलिए कोई बात नहीं, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद जो एरिया मोड आता है वो आता है वाइड एरिया ए एफ। अब मान लीजिए फ्रेंड्स आपका जो सब्जेक्ट है वो थोड़ा सा बड़ा है, मतलब ग्रीन कलर का फ्रेंड्स जो सर्कल बन रहा है वो थोड़ा बड़ा है, मतलब थोड़ा अगर सब्जेक्ट आपका बड़ा है तो आप इस वाइड एरिया का यूज़ कर सकते हो। इसमें भी आप जो फोकस मोड है A double F auto focus full time रख सकते हो, जिससे कि आपका कैमरा ऑटोमेटिक फोकस करता रहे, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूंगा तो ये होगा नॉर्मल एरिया एफ। मान लीजिए उससे ज़्यादा छोटा है सब्जेक्ट। अब ध्यान दीजिएगा जो आपका ग्रीन कलर का सर्कल आएगा वो छोटा है पहले से, मतलब वाइड से छोटा है, मतलब अगर कोई सब्जेक्ट आपका और छोटा होगा, ठीक है, मान लीजिए कि किसी छोटे जैसे ज्वेलरी हो गई, इसमें कर रहे कॉइन हो गया, पेन हो गया, अब देखिए जो सर्कल होगा काफ़ी छोटा हो गया, मतलब किसी छोटे सब्जेक्ट पे फोकस करने के लिए आप इस एरिया मोड का यूज़ कर सकते हो। वैसे तो एंट्री मॉडल ज़्यादा फीचर्स नहीं है, लेकिन जितनी फीचर्स है रियली काफ़ी कमाल के फीचर्स दिए हुए हैं, इनका सबका यूज़ करके आप अच्छे खासे फ़ोटोग्राफी वीडियोग्राफी आप कर सकते हो, ठीक है।
तो ये नॉर्मल एरिया मोड है, आप इसका यूज़ कर सकते हो किसी स्मॉल सब्जेक्ट के लिए। फ्रेंड्स उसके बाद जो ऑप्शन आता है वो आता है आपका ट्रैकिंग, जो लास्ट है सब्जेक्ट ट्रैकिंग एएफ, और इसका वीडियो मैंने लास्ट ही अपलोड किया है और मैंने बताया था कि नेक्स्ट वीडियो मेरा d3500 से वीडियो से रिलेटेड होगा। तो ट्रैकिंग भी काफ़ी कमाल का है, ये वीडियो तो मैंने शेयर किया है, अगर आप नहीं देखे हो तो मेरा लास्ट वाला वीडियो देख लीजिएगा, उसमें सब्जेक्ट ट्रैकिंग के बारे में मैंने बता रखा है कि किस तरह से आप इसे एक्टिव कर सकते हो। एंड रियली काफ़ी अच्छा फीचर्स है, एंट्री लेवल डीएसएलआर कैमरे में काफ़ी अच्छा फीचर्स दिया हुआ है कि आप अपने सब्जेक्ट को ट्रैक करके उसका यूज़ कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मैंने जैसे ट्रैकिंग एक्टिवेट कर दिया, देखिए ग्रीन कलर का सर्कल है, काफ़ी अच्छा ट्रैक कर रहा है। लिटिल बिट जो हंटिंग होता था वो थोड़ा ना थोड़ा इसमें लेस हुआ है, मैंने रिकॉर्ड किया है, आप देख सकते हो वीडियो। तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, आप इस ऑप्शन का भी यूज़ कर सकते हो फ्रेंड्स अपने वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए। ये जो मैंने सेटिंग बताया ऑटो फोकस मोड और auto focus area mode really काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पर आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। उसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं। एंड चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हो और आगे जो सेटिंग्स आने वाला है अच्छा है, फोटोग्राफी में इसका भी अच्छा ऑप्शन है, वीडियोग्राफी में यूज़ कर सकते हो मिलिट्रिंग। देखिए मिलिट्रिंग करता क्या है, ये आपके सेंसर पे लाइट को मेज़र करता है, ठीक है। आपके सेंसर पे कहाँ पे कितनी लाइट होनी चाहिए ये आपका मिलिट्रिंग मेज़र करता है, ठीक है। जो मैट्रिक्स मिलिट्रिंग है वैसे तो फोटोग्राफी ज़्यादा इसको फॉलो करता है, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा वर्क बता देता हूँ, ठीक है। मैट्रिक्स मीटरिंग क्या हो गया कि अगर आप फोटोग्राफी करते हो तो आपका सेंसर है पूरे फ्रेम पे प्रॉपर लाइट देगा, ठीक है। इसमें आपका सब्जेक्ट होगा और जो आसपास के एरिया होगी, जो एक्स्ट्रा फ्रेम होगा, उसमें सारे पे प्रॉपर लाइट देगा, ठीक है। अब जैसे मैं किसी सब्जेक्ट को फोकस करता हूँ तो उस पर वो प्रॉपर लाइट देगा फ्रेंड्स। उसके बाद जो आता है सेंटर वेटेड मीटरिंग आता है। अब मान लीजिए कोई पोर्ट्रेट शॉट ले रहे हो आप, कोई स्मॉल शॉट ले रहे हो, तो क्या करता है कि क्या आपका जो सेंसर है वो 60 से 70% लाइट आपके सेंटर पे ही देते हैं। एक्स्ट्रा फ्रेम जो आप कैप्चर करते हो फ्रेंड्स उस पर लाइट वो पूरा नहीं देता है। जो सेंटर पे जो आपका सब्जेक्ट होगा वो उस पर ज़्यादा लाइट देता है, तो क्या होगा कि हाईलाइट मतलब उस एरिया को हाईलाइट ज़्यादा दिखाता है, ठीक है। उसके बाद आता है स्पोर्ट मिलिट्रिंग। मान लीजिए किसी ज्वेलरी का फोटोग्राफी कर रहे, कुछ ऐसा सब्जेक्ट है जो काफ़ी छोटा हो, तो क्या करेगा वो स्मॉल से उस फोकस पॉइंट पे वो लाइट को हाईलाइट करेगा, बाकी सेंसर पे बहुत कम लाइट को वो हाईलाइट करेगा। तो ये मिलिट्रिंग के बारे में है, वैसे फोटोग्राफी में ज़्यादा फॉलो होता है ये, ठीक है। उसके बाद होता है set picture control, and picture control भी आ, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके वीडियोग्राफी के लिए। इसमें भी काफ़ी टाइप के पिक्चर कंट्रोल्स आते हैं, एच डी, न्यूट्रल, विवेड, मोनोक्रोम, ठीक है। ये वो पिक्चर कंट्रोल्स होते हैं जो आप अपने फोटोग्राफी में तो यूज़ करते ही थे, इसको आप वीडियोग्राफी में भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। इसके अंदर आप अपने सेटिंग को भी सेट कर सकते हो कि किस तरह का आपको चाहिए। और ये जो जैसे स्टैंडर्ड, न्यूट्रल, विविड दिया हुआ है, ये ऑटोमेटिक दिया हुआ है कि आप इसका भी डायरेक्ट यूज़ कर सकते हो अगर आपके सामने कुछ ऐसा लोकेशन आता है।
वैसे फ्रेंड्स अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि आपको किस में रिकॉर्ड करना चाहिए तो मैं आपको बता देता हूँ। एक तो न्यूट्रल है, ठीक है, इसमें भी जो कलर्स होते हैं वो न्यूट्रल हो जाते हैं, तो आप जब भी वीडियो एडिट करोगे तो आप काफ़ी सारे कलर्स को बूस्ट कर सकते हो, ठीक है। अगर आप ब्लैक एंड वाइट चाहते हो तो ब्लैक एंड वाइट का भी ऑप्शन दिया हुआ है। पोर्ट्रेट, अगर किसी पोर्ट्रेट वीडियोग्राफी करते हो तो आप इसका यूज़ कर सकते हो। लैंडस्केप वीडियोग्राफी करते हो तो आप लैंडस्केप का यूज़ कर सकते हो। और अगर आप कुछ ऐसा चाहते हो कि बाद में आप और ज़्यादा कलर को एडिट कर सको, बूस्ट कर सको, तो फ्लैट का ऑप्शन इसमें दिया हुआ है। या इसमें क्या होता है कि जो कलर है न्यूट्रल से भी ज़्यादा डाउन हो जाते हैं, तो आप इसका यूज़ करके आप बाद में जो एडिट करते हो वीडियो में तो उसको एडिट कर सकते हो, ठीक है। और अगर आप चाहते हो तो ऑटोमेटिक पोस्ट, आप पोस्ट प्रोसेसिंग होके दे कलर बढ़िया मस्त लगे तो आप विविड का यूज़ कर सकते हो। इसमें क्या होता है जो कलर्स होते हैं काफ़ी बूस्ट होके आते हैं, कॉन्ट्रास्ट बूस्ट होके आते हैं, तो उसका यूज़ कर सकते हो आप। तो फ्रेंड्स ये जो सेटिंग्स मैंने आपको बताया रियली काफ़ी गुड सेटिंग्स है और मैनुअल मोड में यूज़ करने के लिए आप इस सारे सेटिंग्स को ज़रूर आप अच्छे से रीड कर लो, क्योंकि ये सारे सेटिंग्स आपको काफ़ी हेल्प करेगा, ठीक है। बाकी जो एक्सपोजर कंपनसेशन ये फोटोग्राफी में ज़्यादा यूज़ होता है। इसमें क्या है कि ये भी थोड़ा आईएसओ की तरह बूस्ट करता है लाइट को, तो काफ़ी अच्छा है कि अगर सामने सब्जेक्ट थोड़ा डार्क है तो इसके थ्रू आप अप डाउन करके इसका यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो आई होप टोटल सेटिंग्स मैंने बता दिया है कि एंट्री मॉडल पे ज़्यादा फीचर्स हमें नहीं मिलते हैं, बट जितने मिलते हैं फ्रेंड्स बहुत बढ़िया फीचर्स दिए हुए हैं। हम इन सबको ध्यान से रीड कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। आपका जो मैनुअल वीडियो है ना फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा आएगा, काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड होगा, काफ़ी अच्छा आउटपुट आएगा। फ्रेंड्स ये प्रॉपर वीडियो है कि मैनुअल में जब आप रिकॉर्ड करने जाओगे तो किस सेटिंग्स को आपको यूज़ करना चाहिए, किस सेटिंग का क्या मतलब होता है। अगर समझ में नहीं आया होगा तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो अगर कुछ पॉइंट्स आपको समझ में नहीं आया होगा। अदरवाइज़ आप वीडियो को बैक कीजिए, देखिए, तो आपको वीडियो मैनुअल में वीडियो शूट करने के लिए काफ़ी अच्छा मैंने वीडियो आपके साथ शेयर किया है और आपका ज़रूर हेल्प होगा, काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो है। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो में नए आए हो और वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह का नॉलेजेबल वीडियो आपके साथ मैं शेयर करता रहूँगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।